जय Jinendra welcome to my Jain recipe. मैं हूँ जीनल। आज मैं बनाऊँगी।
मटर कोफ्ते की सब्ज़ी। वैसे हम मटर से बहुत सारी डिशेस बनाते हैं, जैसे कि मटर के पराठे, कचौड़ी, पकोड़े और कोफ्ते भी हम बहुत तरीके के बनाते हैं, जैसे कि लौकी के कोफ्ते, मलाई कोफ्ते, ये सब तो हम अक्सर बनाते ही हैं। पर आज हम हरे मटर कोफ्ते की सब्ज़ी बनाएँगे, जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है, जल्दी बन भी जाती है और बनाने में भी बहुत आसान है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं हरे मटर कोफ्ते की सब्ज़ी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करिए, उससे मेरी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। सबसे पहले सब्ज़ी की ग्रेवी बनाने के लिए कढ़ाई में डेढ़ टीस्पून ऑयल डाल देंगे। अब इसमें एक तमालपत्र, दो लवंग, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक हरी इलायची और आठ से दस काली मिर्च डालकर सब मसाले स्लो फ्लेम पे रोस्ट करेंगे। मसाले रोस्ट हो जाने के बाद एक टीस्पून जीरा, एक टेबलस्पून मगजतरी और आठ से दस काजू के दो टुकड़े करके डाल देंगे और इन सबको भी हम स्लो फ्लेम पे रोस्ट कर लेंगे। अब रोस्ट हो जाने के बाद दो बड़े टमाटर के टुकड़े डाल देंगे। अब आधी टीस्पून नमक, वन फोर्थ टीस्पून हल्दी पाउडर, वन फोर्थ टीस्पून सूंठ पाउडर, दो टीस्पून धनिया जीरा पाउडर और आधा कप ग्रेट किया हुआ लौकी डाल के सब मिक्स करके मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे, जिससे टमाटर और लौकी थोड़े सॉफ्ट हो जाए। देखिए टमाटर और लौकी सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसमें हम वन थर्ड कप पानी डालकर मिक्स कर लेंगे और ढक के दो से तीन मिनट तक पकने देंगे। अब तीन मिनट के बाद ढक्कन खोल देंगे। देखिए टमाटर और लौकी एकदम सॉफ्ट हो गए हैं और सारे मसालों का टेस्ट अच्छे से ग्रेवी में आ गया है। अब तमालपत्र को निकाल देंगे और सब ठंडा कर लेंगे। अब कोफ्ते बनाने के लिए छोटे मिक्सचर जार में एक कप फ्रेश मटर डाल देंगे। अगर फ्रेश मटर नहीं है तो आप फ्रोज़न मटर भी ले सकते हो। एक कटी हुई हरी मिर्ची और थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल के ढक्कन बंद करके सब क्रश करेंगे। क्रश करने के बाद इसे हम एक बाउल में निकाल देंगे और आप देख सकते हो कि मैंने दरदरा सा क्रश किया है। इसे एकदम फाइन पेस्ट जैसा क्रश नहीं करना है। अब इसमें वन थर्ड कप बॉईल किया हुआ कच्चा केला डाल देंगे। ये मैंने कच्चे केले को बॉईल करके छिलके निकाल कर ग्रेट कर दिया था। अब इसमें आधी टीस्पून नमक, वन फोर्थ टीस्पून हींग, वन फोर्थ टीस्पून दरदरा कुटा हुआ अजवाइन पाउडर, आधी टीस्पून सूंठ पाउडर, वन फोर्थ टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून धनिया जीरा पाउडर आधी टीस्पून आमचूर पाउडर, आधी टीस्पून गरम मसाला पाउडर और ये मैंने वन थर्ड कप बेसन लिया है, उसे भी हम ऐड कर देंगे। अब इसमें डेढ़ टेबल स्पून ऑयल डालकर सब मिक्स करेंगे। बेसन जितना कम यूज़ करेंगे, उतने कोफ्ते सॉफ्ट बनेंगे। अब सब मिक्स कर लिया है, यानी बेसन का यूज़ हमें सिर्फ बाइंडिंग के लिए ही करना है और मटर को ज़्यादा बारीक क्रश करेंगे तो कोफ्ते थोड़े हार्ड बन सकते हैं तो ध्यान रख के मटर को दरदरा सा क्रश करेंगे। अब कोफ्ते बनाने के लिए मैंने हाथ को ऑयल लगाकर ग्रीस कर दिया है। अब हम छोटे छोटे गोल गोल कोफ्ते बनाएँगे। देखिए, इसी तरह हमें सारे कोफ्ते बनाकर तैयार करने हैं। सारे कोफ्ते बना दिए हैं। इतने मेज़रमेंट से पंद्रह से सोलह पीस बनते हैं। अब हम इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए ऑयल मैंने पहले से गर्म करने रख दिया था। अब ऑयल गर्म हो जाने के बाद एक एक कोफ्ते ऑयल में डाल देंगे और गैस की फ्लेम मीडियम रखेंगे। अब इसे हम पलट पलट कर गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। कोफ्ते फ्राई करने में गैस की फ्लेम पे ध्यान रखना है, न ज़्यादा तेज़ रखना है न ज़्यादा स्लो रखना है, नहीं तो कोफ्ते हार्ड बन जाएंगे। देखिए अब कोफ्ते फ्राई हो चुके हैं। अभी बाकी के कोफ्ते भी इसी तरह फ्राई करके तैयार कर लेंगे। अब ग्रेवी के लिए जो टमाटर और लौकी को पका के रखा था वो सब ठंडा हो चुका है, तो अब छोटे मिक्सर जार में डालकर फाइन पेस्ट बना देंगे। अब कढ़ाई में एक टेबलस्पून ऑयल डाल देंगे और जो हमने पेस्ट बनाई थी वो ऐड करेंगे और गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखकर सब मिक्स कर लेंगे। अब ग्रेवी अच्छे से गर्म हो जाने के बाद एक कप पानी को मिक्सचर में डाल के ले लेंगे और इसे ग्रेवी में ऐड कर देंगे और एक कप पानी डाल देंगे, यानी टोटल हमने दो कप पानी ऐड किया है। अब सब मिक्स करके उबलने देंगे। अब ग्रेवी गर्म हो जाने के बाद एक टीस्पून नमक, वन फोर्थ टीस्पून चीनी, डेढ़ टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, वन फोर्थ टीस्पून गरम मसाला पाउडर और वन फोर्थ टीस्पून कसूरी मेथी डालकर सब मिक्स कर लेंगे। और जो हमने मटर के कोफ्ते फ्राई करके रखे थे वो ऐड करेंगे और मिक्स करके एक से दो मिनट तक उबलने देंगे। अब दो मिनट उबल जाने के बाद इसमें एक टेबलस्पून मलाई डाल देंगे। आप फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हो। आप मलाई नहीं डालना चाहते हैं तो स्किप करके बिना मलाई भी बना सकते हो। अब ढक के दो से तीन मिनट तक पकने देंगे, जिससे मटर के कोफ्ते सॉफ्ट हो जाए। तीन मिनट के बाद ढक्कन खोल देंगे। ग्रेवी की बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और कोफ्ते भी थोड़े फुलके थोड़े सॉफ्ट हो गए हैं।
अब थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ती डालकर मिक्स कर लेंगे। अब हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार है तो गैस बंद करके एक से दो मिनट तक ढक के फिर सर्व करेंगे। बहुत ही मज़ेदार मटर कोफ्ते की सब्ज़ी बनकर तैयार है। इसे आप गर्मा गर्म रोटी, पराठा या नान के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगती है और एक डिफरेंट टेस्ट भी मिलता है। तो ये रेसिपी को आप एक बार घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए, सबको बहुत पसंद आएगी।
Thank you so much for watching.